तो हेलो गैस्पिस मेरा आजर नाम और आपका Oh My God To Kei Movie Review में स्वागत है तो ये वीडियो को पुरा देखिए प्लीज करके क्योंकि ये वीडियो काफी ज़्यादा डिफरेंट होने माला है क्या-क्या चर्चाए और क्या-क्या चीजे बाहर निकल लिए अगर आपको इस सब चीजों के बारे में नौलेज नहीं है क्योंकि यहाँ पर ओडियंस बहुत सारी ऐसी ओडियंस है जो फिल्म के नाम और अक्षे कुमार के पोस्टर को देखकर टिकट्स ले लिए और सीनेमा घर में बैट के देखने के लिए उनके बाद उनको मालूम पड़ा कि यह मूवी में क्या दिखाया जा रहा है तो आपको अगर थोड़ा भी अंदाजा नहीं है कि इस फिल्म के अंदर क्या है और की इस टॉपिक पर बनिये तो ये वीडियो थोड़ा आपको स्पोईलर हो सकता है तो वीडियो में आगे बनने से पहले आप साधान हो जिए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ Oh My God मूवी के बारे में जिसके अंदर अक्षे कुमार के साथ पंकस्तिर पार्टी और यामी गौतम भी लीड रोल में देखने को मिलने वाले है अक्षे कुमार का जो कैरेक्टर है मूवी के लिए वो एक साइड रोल भी बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे मुझे पर्सनली ऐसा लगा कि Oh My God जो फर्स पार्ट आया था 2013 में यहाँ पे Oh My God 2 के अंदर अक्षे कुमार का जो रोल है वो फर्स पार्ट से थोड़ा कम रोल यहाँ पे देखने को मिला यानि कि जो स्क्रीन टाइमिंग है अक्षे कुमार का वो पर्सनली मुझे कम फिल हुआ इसके अलावा अगर मूवी के बारे में बात करें तो देखिए मूवी का फॉर्स्ट हाफ काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग तरीके से आगे बढ़ते हुए दिखाई देता है जिस टॉपिक पर फॉर्स्ट हाफ में एक नॉर्मल संदेशे को जिस तरह से मैसिस को लोगों को समझाने की कोशिश करेगी है इस फिल्म के मार्द्यम से वो बहुत ही अच्छी तरके से प्रेजेंट होते हुए दिखाई देता है जितनी भी समाज में sensitive जो issues वेगे रहा है उन चीजों को काफी अच्छी तरके से फॉर्स्ट हाफ में यहाँ पर हैंडल करते हुए देखा गया है और कही ना कही जो इसको हैंडल करते हुए जो comedy timing create किये गए जो comedy human देखने को मिलता है वो बहुत ही अच्छा है और आपको जरा भी बोर नहीं होने देता है इसी के साथ film का first half खतम होता है काफी entertaining और engaging के साथ वही second half movie का जब आता है तो second half इस movie का उस मुद्दे पे आ जाता है जिस मुद्दे को लेकर इस film को काफी ज़्यादा उल्जे और समस्यावों में उल्जाया गया जैसे कि sex education वाला जो topic है यहाँ पर हमें second half में देखने को मि काफी चीजे relate की गई है हमारे कुराणों हमारे गरंथ हमारे जो भी धार्मिक चीजे हैं उनके अंदर इस चीज को लेकर क्या कहा गया है क्या यह सही है क्या गलत है यह movie के अंदर धीरे भाई धीरे हमें पंकस तिरपाटी के character से पता चलता है यानि कि कुल मिलाकर यहाँ प अमान चाहे child abuse या good touch, bad touch चीजों को काफी sensible तरीके से दिखाने की कोशिच की गई है फिल्म के अंदर और कहीं न कहीं movie के जो maker से वो इस चीज को दिखाने में सक्षम भी रहते हैं end of the end यहाँ पे जब movie का climax आ जाता है तो movie का climax मुझे personally उतना ज़्यादा अच्छा या feel नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे movie का जो main topic है हस्त मैथून उस चीज को लेकर movie के अंदर इतने भाशड वेगेरा देने के बाद end में climax में यह का जाता है कि यह चीज जो है यह chemical release वेगेरा होने से age chemical release होने से जो होता है वो अपने आप होता है और यह कोई खराब बात नहीं यह again अच्छी बात है तो मैं film के makers से यह बात कहना चाता हूँ कि आप में इस topic के उपर film मनाई जो की कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि इस चीज को लेकर इस topic को लेकर बहुत सारे social media पर जो motivational speakers वेगेरा के through हमें बहुत सारे ऐसे source मिल जाते है इस topic के कि इसका ग्यान लिया जा सकता है आप बोल सकते कि ऐसी topic पर हमें खुल कर बोलना चाहिए बट मैं आपको बता दू कि ऐसी topics पर लोग ऐसे sources बहुत सारे sources से जहां से यह ग्यान लिया जा सकता है जिसे ग्यान चाहिए जिसे knowledge चाहिए उसे again and again अपने आप मिल जाता है मैं कहना यह चाहता हूँ कि आपने again अस्त मैथून से जो भी इसके है बोल दिया कि हाँ यह अच्छी बात है करना चाहिए बट आपने यह नहीं सोचा कि इस movie का end थोड़ा change भी किया जा सकता है कि अगर हम ना करें तो इसके कितने advantage है कितने फायदे यह भी तो again इस movie के relate करती है कई बार बहुत लोगों का जीवन ना समलने के कान बरबाद भी हो जाता है बट यहां पर film के makers ने पूरी तरह से यह बोल दिया कि हम education पर film बना रहे हैं यह education देना चाहते है लोगों को ताकि education system में सुधार है बट आपको बता दू कि जो film में बनती है जो cinema है वो कह कर लेती है जो चीज़े खराब है तो जो छोड़ देती है बट मैं कहना चाहता हूं कि अगर आपने अच्छा बोल दिया कोई कल को करने लगा और उसमें हो गया तो फिर उसका क्या होगा आपने पूरी तरह से फिल्म के अंदर उस चीज़ को अच्छा ही बता दिया है अग बहुत ही यूनिक और बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है इसके अलावा पंकस्तिर पार्टी का जो काम है बिल्कुल मसक्य जैसा है बहुत ही प्यार और अच्छी तरीके से लोग को समझा पाते हैं उनका प्रदर्शन बहुत ही इंगेजिंग है इसके अलावा यामी गो कमेट जरू करें और चैंपन नहीं है तो चैंप को सब्सक्राइब करें बेल एकन कौन करें ताकि मेरी कोई भी नोटिफिकेशन फीचर में आपको जल से जल मिलती रहे तब तक के लिए जैहिन मिलते हैं नेक्स वीडियो में